हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Rastogi coaching में। आज के इस वीडियो में क्लास 12 के रसायन विज्ञान अभ्यास 14, अभ्यास का नाम है जैव अणु में आज हम लोग पढ़ेंगे स्टार्च क्या होते हैं और जो है स्टार्च कितने प्रकार के होते हैं, आज के इस वीडियो में बताया जाएगा और आप सभी विद्यार्थी इसे अपने कॉपी में नोट करते चलिएगा। तो सबसे पहले जो है हेडिंग को नोट कर लीजिए, स्टार्च। अब स्टार्च क्या होता है, तो यह पौधों में जो है संग्रहित होने वाले जो है पोली जो है सेक्राइड होता है। तो लिख लेंगे यहाँ पर, यह, यह पौधों में, यह पौधों में संग्रहित, संग्रहित का मतलब इकट्ठा कहा जाता है, संग्रहित होने वाला, होने वाला, होने वाला पोली, पॉलीसेकेराइड, सेकेराइड होता है, सेकेराइड होता है, होता है। यह मनुष्य, यह मनुष्य के लिए, मनुष्य के लिए बहुत अच्छा, बहुत अच्छा भोजन है, भोजन है। यह दाल, यह दाल, जड़, जड़, कंद तथा सब्जियों में पाया जाता है, सब्जियों में पाया जाता है, पाया जाता है। यह alpha D, alpha D glucose का, अल्फा डी ग्लूकोज का, का बहुलक होता है, बहुलक होता है, होता है।
यह दो घटकों, यह दो घटकों से मिलकर बना होता है, से मिलकर बना होता है। यह कितने घटकों से मिलकर बना होता है? यह दो जो है घटकों से मिलकर बना होता है। तो ध्यान देंगे, यह पौधों में संग्रहित होने वाला, संग्रहित मतलब इकट्ठा होने वाला पॉलीसेकेराइड होता है। यह मनुष्य के लिए बहुत अच्छा भोजन है। यह दाल, जड़, कंद तथा सब्जियों में क्या होता है, पाया जाता है। यह अल्फा डी ग्लूकोज का बहुलक होता है और यह दो घटकों से मिलकर के बना होता है। अब दो घटक कौन-कौन से हैं, तो दोनों का नाम यहाँ लिख लेंगे, पहला और यहाँ दूसरा। पहला का नाम है एमिलोस, एमिलोस, एमिलोस हो जाएगा। और दूसरा का नाम है एमी, एमिलोपेक्टिन। क्या नाम है? एमिलोपेक्टिन जो है इसका दूसरा जो है घटक का नाम है। तो अब हम लोग पढ़ेंगे एमिलोस क्या होता है, एमिलोस का संरचना क्या होता है। तो अब यहाँ लिख लेंगे एमिलोस। तो समझिए स्टार्च दो प्रकार के होते हैं, एमिलोस होते हैं और एक दूसरा होता है एमिलोपेक्टिन होते हैं। अब हम लोग पढ़ेंगे एमिलोस क्या होते हैं। तो लिखेंगे यह जल में, यह जल में घुलनशील, यह जल में क्या है, घुलनशील, घुलनशील स्टार्च, यह जल में घुलनशील क्या है, स्टार्च का पंद्रह से, पंद्रह से बीस प्रतिशत भाग, भाग दो सौ से, दो सौ से एक हजार, एक हजार alpha D glucose, alpha D glucose, glucose की अशाखित, मतलब मतलब इसमें शाखित नहीं, अशाखित श्रृंखला होती हैं, अशाखित श्रृंखला होती हैं। एक बार और समझते हैं, एमिलोस में क्या है, यह जल में घुलनशील रहेगा। स्टार्च का कितना, पंद्रह से बीस परसेंट भाग जो है, भाग 200 से 1000 अल्फा डी ग्लूकोज के अशाखित जो है श्रृंखला होती है, एमिलोस कहलाती हैं, एमिलोस कहलाती हैं।
एमिलोस कहलाती हैं। या जो है जल में क्या रहते हैं, यह घुलनशील होती हैं। और स्टार्च का कितना रहता है परसेंट, 15 से 20 परसेंट भाग 200 से 1000 अल्फा डी ग्लूकोज के अशाखित, मतलब इसमें शाखा नहीं रहता है, श्रृंखला होती हैं, उसी को क्या कहा गया है, एमिलोस कहा गया है। अब यहाँ पे इसकी संरचना जब बनाएंगे तो थोड़ा सा इसकी संरचना थोड़ा सा टफ है, तो जो है संरचना को ध्यान से देखेंगे कैसे इसकी संरचना बनता है। तो यहाँ पे जो है सबसे पहले जो है इसकी संरचना जब बनाएंगे तो यहाँ से, यहाँ से लेकर के यहाँ से और ऐसे, यह किसकी संरचना है, तो यह ग्लूकोज की संरचना है। आप लोग बनाए होंगे, पिछले वीडियो में भी बताया गया था ग्लूकोज की कैसे संरचना बनाई जाती है। अब यहाँ पे जो है क्या होता है, और यहाँ और यहाँ बॉन्ड रहता है, यहाँ बॉन्ड रहता है, यहाँ बॉन्ड और यहाँ बॉन्ड रहता है। तो अब यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे इसकी जो संरचना जब होती है तो यहाँ पर यच होता है और यहाँ पर भी क्या होता है, यच होता है, और यहाँ ओ एच होता है और यहाँ पर ओ एच होता है और यहाँ पे क्या रहता है, यच रहता है, और यहाँ पे जो है यच रहता है और यहाँ पे क्या रहता है, यहाँ से लाएंगे और यहाँ पे जो है क्या रहेगा, ओ रहता है। आप लोग कल पढ़े होंगे। और यहाँ पर भी कल बताया गया था यच है और यहाँ C H two O H होता है। यह टोटल जो संरचना बनाया गया है यह ग्लूकोज की संरचना बनाया गया है। अब यहाँ से एक और जो है ग्लूकोज को यहाँ जोड़ा जाएगा, उन्हें शाखित के रूप में इसको जो है एक जो है श्रृंखला बनाएंगे। और यहाँ पे जो दूसरा जो हम लोग बनाएंगे, तो अब दूसरा समझ लेते हैं कैसे यहाँ बनेगा। अब यहाँ से दूसरा, ये किसकी संरचना है, तो ग्लूकोज की संरचना है। यह जो है ग्लूकोज की संरचना हो जाएगा। और यहाँ से आकर के यहाँ पे रहेगा क्या था, यहाँ पर यच और यहाँ पर भी यच था, सेम संरचना यही बनेगा, C H two O H है। और यहाँ पे क्या था, यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे क्या ओ एच है, तो यहाँ पर भी ओ एच, यहाँ एच है तो एच, और यहाँ क्या है एच है तो एच, यहाँ ओ एच है तो यहाँ पर ओ एच, और यहाँ ऊपर की संरचना में देखेंगे क्या है, एच है। पुनः ऐसे ही पुनः एक और जोड़ लेंगे, ऐसे जो है बनाते चले जाएंगे। पुनः जो है यहाँ पे भी ऐसे जो है एक और बना लेंगे सेम। तो कैसे यहाँ बनेगा, सेम बनाना है जो है बना करके, और यहाँ पे जो है क्या लिखेंगे, यहाँ पे यच, यहाँ पर क्या रहेगा C H two O H यहाँ पर, और यहाँ जो है रहेगा क्या रहेगा, यहाँ पर यच, आगे की तरफ और भी बढ़ा दीजिएंगे और यहाँ पे देखिए एच है तो यहाँ पर भी एच, ओ एच, यहाँ पे क्या है ओ एच और यहाँ क्या है एच है। तो यहाँ पे जो है यह जो बना हुआ है इसको क्या कहा गया है, एमीलोस कहा गया है। तो कैसे बनाना है, सेम यही चीज़ को यहाँ पे बना दीजिए, पुनः बना दीजिए, तो एक जो है श्रृंखला बनती जाएगी। क्या बनती है, एक श्रृंखला बनती है। इसी को क्या कहा गया है, यहाँ अल्फा बॉन्ड इसको बोलते हैं, जो है ऑक्सीजन से जुड़ा रहेगा तो इसको कहेंगे आप अल्फा जो है बॉन्ड हो जाएगा। यहाँ पर भी अल्फा बॉन्ड बन रहा है, इसी को क्या बोला गया है, एमिलोस कहा गया है। तो यहाँ लिख लेंगे इसका नाम क्या है, एमिलोस है। तो एमिलोस में क्या देख रहे हैं कि एक ग्लूकोज दूसरे ग्लूकोज से क्या हुआ है, जुड़ा है, तीसरे से ग्लूकोज से जुड़ा हुआ है, तो एक श्रृंखला बनता जा रहा है, मतलब इसमें शाखा नहीं बना हुआ है। अगला में सेम इसी का जो है शाखा बनाया जाएगा, मतलब एक दूसरे का शाखा, मतलब नीचे जो है एक और लटका दिया जाएगा तो वो शाखा के रूप में बन जाएगा। जो यह आकृति बना है सेम आकृति यहाँ पर भी है, सेम आकृति यहाँ है, बस यहाँ ओ से ओ से जोड़ते चले जाएंगे। तो एमिलोस जो है आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अब हम लोग पढ़ेंगे एमिलोपेक्टिन क्या होता है। अब यहाँ हेडिंग नोट कर लेंगे, एमी एमिलोपेक्टिन, एम एमिलोपेक्टिन क्या होता है। जो उत्तर जो ऊपर देख रहा है सेम उत्तर रहेगा, लेकिन थोड़ा सा क्या रहेगा, बदलाव रहेगा। यह जल में क्या है, ये घुलनशील है, तो लिखेंगे ये जल में अघुलनशील है, लिखेंगे यह जल में जल में अघुलनशील है, अघुलनशील है। बस इसका उल्टा तो लिखना है, अघुलनशील जो है स्टार्च स्टार्च का 80 से क्या लिखेंगे, 80 से पचासी परसेंट, अस्सी से पचासी परसेंट जो है, 80 से क्या है पचासी परसेंट जो है भाग भाग अल्फा, क्या लिखेंगे अल्फा डी, इसमें भी अल्फा डी ग्लूकोज, क्या लिखेंगे अल्फा डी ग्लूकोज, ग्लूकोज की शाखित श्रृंखला, शाखित मतलब यहाँ पर शाखा रहेगा, क्या रहेगा, शाखित श्रृंखला होती है, शाखित श्रृंखला होती है, श्रृंखला होती है, उसे क्या कहते हैं, एमी, एमिलोपेक्टिन, एमिलोपेक्टिन कहते हैं, कहते हैं। सेम आपको ध्यान देना है, बस थोड़ा सा क्या करना है, बदलाव है। यहाँ पर अशाखित है तो इसमें क्या है, शाखित श्रृंखला है। और यहाँ एक दो तीन है, तीन नहीं है, इसमें और भी बना सकते हैं। 200 से 1000 तक जो है ऐसे आप जोड़ते चले जाएंगे। यहाँ पे केवल तीन बना है, इसमें जो है 200 से कम से कम 200 से लेकर के जो है 1000 ऐसे शाखा जो है बना रहता है। और इसमें क्या है, शाखित रूप में रहेगा। यह श्रृंखला जो है देख रहे हैं ना, एक सीधा क्रम में रहेगा और इसमें सीधा क्रम में नहीं रहेगा, इसमें शाखा के रूप में रहेगा। अब जैसे यहाँ पे ग्लूकोज जैसे बनाए थे, सेम यहाँ पर भी ग्लूकोज बनाएंगे। सेम जैसे ग्लूकोज की संरचना बनाए हैं वैसे ही संरचना यहाँ पर भी रहेगा। यह जो है ग्लूकोज की संरचना हो गया। और यहाँ पर भी जो है ऐसे ही संरचना एक और बनाएंगे। यहाँ पर भी ऐसे जो है ग्लूकोज की संरचना यहाँ पर भी रहेगा। ग्लूकोज की संरचना हो गया। यहाँ पे जो है ओ, यहाँ पर भी थोड़ा सा ये नीचे बन गया है, आप लोग इसके जो है साइज में ही बनाइएगा। और यहाँ पर जो है ग्लूकोज की संरचना यहाँ बन गया है। और यहाँ पे क्या रहता है तो आप लोग जानते हैं एच रहता है, यहाँ पर भी एच रहता है, यहाँ ओ एच रहता है, यहाँ ओ एच रहता है, यहाँ एच रहता है, यहाँ एच रहता है। और यहाँ पे क्या रहता है जान, जानते हैं, ऊपर क्या बनाया गया है ओ है, यहाँ पर C H two O H रहता है और यहाँ एच रहता है। और इसका किससे जुड़ा रहता है, यहाँ ओ से जुड़ा रहता है और यह एच हो गया। और यहाँ पे क्या था C H two O H, यहाँ पे क्या है नीचे एच रहेगा, यहाँ पर ओ एच, यहाँ पे एच, यहाँ पर एच, और यहाँ क्या था ओ एच, और यहाँ पे जो था अब यहाँ पे जो है जो है समझना है। अब यहाँ एच है और नीचे ला करके यहाँ पे नीचे ला करके ओ करना है, ध्यान दीजिएगा ओ, ओ के बाद से अब यहाँ पे जो बनाएंगे C H two O H, मतलब यह जो है इसमें शाखित करेंगे, इसमें शाखित बनाया जाएगा। शाखित कैसे बनता है अब यहाँ से समझ लेंगे। शाखित श्रृंखला यहाँ बन रहा है। अब यहाँ से लेकर के एक और ग्लूकोज यहाँ से जोड़ लेंगे, ग्लूकोज को नीचे की तरफ जोड़ लिया जाएगा, यहाँ पे जो है जोड़ लेंगे। आगे पे हम पुनः बना करके एक और यहाँ जोड़ सकते हैं। शाखित बनाना है मतलब इसमें शाखा रहना चाहिए, जैसे पेड़ में जो है देखते हैं ना शाखा रहता है, इसी प्रकार जो है शाखा बनना है। अब यहाँ पे क्या रहता है जानते ही हैं आप लोग, यहाँ पर जो है ग्लूकोज में जो यहाँ बांड, यहाँ पे क्या रहता है, यहाँ पे एच, यहाँ ओ एच, यहाँ पे ओ एच, यहाँ पे एच, एकदम सीख गए होंगे। यहाँ पे क्या है एच, और यहाँ पे आगे यहाँ लिख सकते हैं ओ, और यहाँ पर बीच में भी ओ लिख सकते हैं, और यहाँ पे क्या था एच, और यहाँ क्या है, एच है, और यहाँ से ला करके इसमें जोड़ देंगे। पुनः ऊपर क्या है, C H two O H रहता है, नीचे एच रहता है, यहाँ ओ एच रहता है, एच रहता है, यहाँ एच रहता है, ओ एच रहता है, और यहाँ एच रहेगा और ऐसे ओ रहेगा। तो यहाँ पे क्या बन रहा है, श्रृंखला जो है शाखित श्रृंखला बना हुआ है। इसका नाम क्या है, एमी पेक्टिन, एमीलोपेक्टिन इसका नाम है। क्या नाम है, एमीलोपेक्टिन। मतलब यहाँ ग्लूकोज है, बस ये ग्लूकोज है, मतलब आपका एक सीधा जाएगा, पुनः नीचे आएगा, पुनः नीचे आएगा, मतलब ऐसे नीचे और भी बना सकते हैं, इसके नीचे भी बना सकते हैं। तो ये क्या हो रहा है, शाखित हो रहा है। बस ग्लूकोज को बना दीजिएगा और ऐसे आपको जोड़ते चले जाइएगा। तो इसे कहा जाता है शाखित श्रृंखला, इसको कहा जाता है एमीलोपेक्टिन इसे कहेंगे। तो यहाँ लिख सकते हैं इसका पूरा का नाम क्या हो गया, एमीलोपेक्टिन। समझ में आ गया होगा, बहुत सरल भाषा में बताया गया। तो इस भाग में हम लोग क्या पढ़े, स्टार्च क्या होता है और स्टार्च के जो है इसके कितने घटक होते हैं, आज के इस वीडियो में बताया गया। तो आज के वीडियो कैसा था आप सभी विद्यार्थी जरूर कमेंट कीजिएगा, और इसे बनाना जो है सीखिए कैसे बनाए, जो एक जैसे आकृति जब बनाना बना लेंगे सेम वही आकृति आपको बनाना है, बहुत सरल भाषा में बताया गया। तो आज का वीडियो जो है इतना ही रहेगा, मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।